1. धन और सम्रिद्धि का महत्व धन तेरस, जिसे धन त्रेयोदशी के नाम से भी जाना जाता है, दिवाली त्योहार की शुरुवात का प्रतीक है. यह धन और सम्रिद्धि की देवी-देवी, लक्षमी की पूजा को समर्पित दिन है. लोगों का मानना है कि इस दिन देवी लक्षमी का आशीरवाद लेने से सौभाग्य और सफलता मिलती है. 2. पारंपरिक अनुष्ठान और पूजा धन तेरस पर लोगों द्वारा अपने घरों की साफ सफाई और सजावट करने की प्रता है. शाम को एक विशेश पूजा की जाती है जिसमें आम तोर पर तेल के दीपक और अगरबत्ती जलाना शामिल होता है. कई लोग देवी का स्वागत करने और सकारात्मक्ता लाने के लिए अपने घरों के प्रवेश द्वार पर जठल रंगोली पैटर्न भी बनाते हैं. तीन, कीमती धातुएं खरीदना और उपहार में देना. धन तेरस पर एक और आम परमपरा, सोना, चांदी या इन धातुएं से बने बरतनों की खरीदारी है. ऐसा माना जाता है कि इस शुब दिन पर ऐसी वस्तुएं खरीदने से सम्रिध्य और सौभाग्य आता है. लोग अक्सर इन वस्तुओं को परिवार और दोस्तों के बीच उपहार के रूप में आदान प्रदान करते हैं. धन की प्रतिकात्मक शुद्धे इस अनुष्ठान को नकारात्मक उर्जाओं से छुटकारा पाने और सम्रिध्य को आमंत्रित करने के एक तरीके के रूप में देखा जाता है. धन्तेरस से विभिन्न किम्वदंतियाओं जुडी हुई है. एक लोगप्रिय कहानी राजा हिमा के बेटी की है, जिसकी जान इपक जलाकर और जाकर बचाई गई थी. इस परमपरा ने धन्तेरस की रात को सुरक्षा और कल्यान के प्रतीक के रूप में जागने की प्रथा में अनुवाद किया है. कुल मिलाकर धन्तेरस परमपरा, प्रतीक वाद और सांस्कृतिक महत्व से सम्रिध दिन है, जो लोग क्या दो लोग में जागने लोग में अन्तेरस प्रतीक में चाहते हैं. जो लोग में जागने हैं, यो ये जागने हैं.